हेलो एवरीवन, आज है फोर्थ सितंबर और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे HDFC Life और Exide Industries के बारे में। दोनों के बीच में एक डील हुई है और उस डील के चलते HDFC Life में गिरावट है, शेयर में गिरावट है और एक्साइड में बढ़िया रौनक देखने को मिली है। वीडियो में डिस्कस करेंगे कि आखिर हो क्या रहा है यहाँ पर और दोनों ही शेयर्स में कौन से लेवल पर खरीदारी के मौके बनेंगे। तो वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो बात करते हैं HDFC Life की। सात सौ पैंतीस रुपये का शेयर है। देखिए, फंडरेजिंग की चर्चा होने वाली थी और इससे पहले शेयर ने एकदम से बड़ी छलांग लगाई। अब देखिए, अभी छह सौ पैंसठ के आसपास शेयर ट्रेड कर रहा था, एकदम से दौड़ना शुरू हो गया। ये फंडरेजिंग की खबर ने जान फूकी, लेकिन उसके साथ साथ एक और खबर थी कि Exide Industries का एक और बिजनेस था एक्साइड लाइफ इंश्योरेंस का, उसको ये खरीद सकते हैं, ठीक है। तो उसकी वजह से भी तेजी आई। लेकिन जब डील सामने आई कि कितने रुपयों में खरीदा, तो काफ़ी ब्रोकर को, काफ़ी एक्सपर्ट को लगता है कि भैया एचडीएफसी ने शायद बहुत महंगे में ये डील कर ली और इसीलिए शेयर में आपको यहाँ पर गिरावट देखने को मिली थी। और एक्साइड के शेयर में तेज़ी इसीलिए भी थी क्योंकि भैया उन्होंने बड़ी अच्छी डील करी है। आप देखिए, दो दिनों में एक्साइड का शेयर एक सौ साठ से एक सौ नब्बे रुपये तक पहुंच चुका है, सॉरी तीन दिनों के अंदर। तो इतनी बढ़िया रफ्तार यहाँ पर है। पिछले पिछले कई वक्त से ये टूट रहा था। अगर आप मेरे चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो तो ये वो वक्त था जहां पर मैंने आपको कहा था कि देखो एक्साइड खरीदो लॉन्ग टर्म के लिए, क्योंकि देखिए इनका जो मेन बिजनेस है ऑटोमोबाइल का, बैटरी का जो मेन बिजनेस है भैया, उसमें तेज़ी आएगी। आने वाला जो वक्त है वो इलेक्ट्रिफिकेशन का है, ये हर कोई जानता है, ठीक है, इसमें कोई शक की बात नहीं है, हर कोई जानता है। तो तेज़ी आएगी, लेकिन हाँ यहाँ पर भी एक कैच है। आप दस साल का यहाँ पर अगर ग्राफ देखो तो एक चीज़ आपको पता चलती है कि शेयर जब भी दौड़ा है ये टूटा है। दस साल में सिर्फ अट्ठाईस परसेंट का ग्रोथ है। जब भी दौड़ा है ये टूटा है, दौड़ा है ये टूटा है, ठीक है। तो यहाँ पर मेरे हिसाब से अगर ये शेयर दो सौ रुपये के ऊपर निकलता है तो एक प्रॉफिट बुकिंग आपको देखने को मिलेगी और शेयर टूटकर वापस नीचे आएगा। तो इस चीज़ को याद रखिए, दो सौ रुपये से महंगा मत खरीदे इसको। इवन एक सौ नब्बे रुपये से महंगा भी मैं खरीदने की सलाह नहीं दूंगा। यहाँ पर इंतज़ार कर सकते हैं थोड़ी गिरावट का और नीचे के लेवल पर खरीदारी के मौके बनेंगे, लेकिन दो सौ रुपये से महंगा खरीदने की सलाह मेरी नहीं होगी। पिछले लंबे वक्त से मैं कह रहा हूँ खरीदो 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 खरीदो। जिन लोगों ने खरीदा डेफिनेटली अच्छा खासा प्रॉफिट हो चुका है उनको। अब बात करते हैं HDFC Life की। डेफिनेटली ये शेयर मेरा मनपसंद शेयर है, इसमें कोई शक नहीं है। मेरी पिछले एक साल से यहाँ पर बाइंग रिकमेंडेशन है जब, और मैंने कहा है कि इसको भैया लॉन्ग टर्म के लिए अपने पोर्टफोलियो में जगह दो, जब भी टूटे खरीदो, डरो मत यहाँ पर, जब भी टूटे खरीदो। क्योंकि देखिए कोरोना ने एक चीज़ सबको सिखा दी है कि भैया इंश्योरेंस ज़रूरी है।
और सरकार भी भैया आजकल इंश्योरेंस को भैया मैंडेटरी कर रहे हैं, मतलब यह है कि भैया आपको इंश्योरेंस लेना ही पड़ेगा, लेना ही पड़ेगा, इसका भी इंश्योरेंस लो, इसका भी इंश्योरेंस लो, इसका भी लो, इसका भी लो। अगर इंश्योरेंस नहीं है तो भैया आपके ऊपर पेनल्टी लगेगी। आप देखिए कई सारे इंश्योरेंस है, अगर आपके पास नहीं होते हैं तो पेनल्टी, जैसे कि अगर हम गाड़ियों की बात करें तो उसका इंश्योरेंस होना ज़रूरी है, ठीक है। लाइफ इंश्योरेंस भी अगर हम बात करने जाए तो वो भी अब होना ज़रूरी है, खास करके उन लोगों के लिए जो लोग जो गाड़ी चलाते हैं, ठीक है। और वहाँ पर जो एक्सीडेंटल क्लेम वगैरह जो होते हैं वहाँ पर भी सरकार भैया ये सारी चीज़ें करने की कोशिश कर रही है। तो इंश्योरेंस बढ़ते हुए नज़र आने वाले हैं आपको आने वाले समय में, और जो जो कंपनियाँ इस सेक्टर में है वो डेफिनेटली अच्छा खासा पैसा यहाँ पर छापने वाली है। लेकिन हाँ, शॉर्ट टर्म में HDFC Life में अब थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग आपको देखने को मिलेगी। और देखिए इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है, ठीक है। इससे पहले भी हम देख चुके हैं कि जब भी कोई शार्प तेजी आई है, 725 तक पहुंचा था शेयर, वापस से नीचे की तरफ आया था, वापस बड़ी तेजी आई थी, नीचे की तरफ आया था, तेजी आई थी, ये नीचे की तरफ आया था। तो इस चीज़ को याद रखिए कि बड़ी रफ्तार आई है, नीचे की तरफ आएगा, 700 रुपये के नीचे शेयर जाएगा तो खरीदारी के मौके बनेंगे यहाँ पर। तो उस चीज़ को यहाँ पर याद रखिए। अब बात करते हैं कि डील क्या हुई है। तो देखिए यहाँ पर HDFC Life ने एक्साइड लाइफ को भैया अक्वायर किया है, 100% एक्विजिशंस किया है, अप्रूवल मिल चुका है। यहाँ पर आप देखिए, India's largest private insurance HDFC Life Insurance on Friday announced that it board has approved acquisition of 100% of the share capital Exide. और डील कितने में हुई है? 6,690 करोड़ के आसपास में ये डील हुई है। इस डील के चलते HDFC Life के शेयर में गिरावट आई, जबकि Exide Industries के शेयर में 10% की तेजी आई, ठीक है। अब यहाँ पर यह है, देखो मैंने पहले भी कहा था कि HDFC Life का फायदा है यहाँ पर, ऐसा नहीं कि उनका फायदा नहीं है, लेकिन थोड़ा महंगे में खरीदा है, इसकी वजह से थोड़ी सी गिरावट यहाँ पर देखने को मिल रही है, जबकि एक्साइड का सबसे बड़ा फायदा है। देखो वैसे भी इनका ये जो इंश्योरेंस वाला था वो उतना चल नहीं रहा था, मतलब उतना ज़्यादा नहीं था, ठीक है। उनका जो मेन बिजनेस है वो तो ऑटोमोबाइल का ही है, बैटरी वगैरह का ही है। तो कंपनी क्या करेगी, अब बेच दिया, पैसा मिल गया, अब उनको भैया इस्तेमाल करेगी अपने मेन कोर बिजनेस में, ठीक है। दूसरी ओर अगर हम बात करने जाए तो आप देख सकते हैं कि HDFC Life की अगर हम बात करें तो भैया वो इसी सेक्टर में है, सबसे ज़्यादा वो इसी सेक्टर में है। और तो और अगर जो सबसे अच्छी बात है HDFC Life के लिए वो ये है कि एक्साइड लाइफ की जो साउथ इंडिया में भैया स्ट्रॉन्ग प्रेजेंस है, इनकी स्ट्रॉन्ग प्रेजेंस है। तो अगर इनको अक्वायर करते फ़ायदा HDFC को ये होगा कि भैया साउथ में उनकी भी प्रेजेंस यहाँ से मजबूत हो जाएगी। तो ये एक बड़ी चीज़ इनके लिए देखने को मिलेगी। और इतना ही नहीं, जैसे कि मैंने कहा कि did HDFC Life pay too much price for Exide Life एक्विजिशन। यहाँ पर अगर देखें तो 6,690 करोड़, ये कोई छोटा अमाउंट नहीं है, बहुत बड़ा अमाउंट है। और बहुत सारे एनालिस्ट का यहाँ पर अलग अलग व्यू है। कुछ का कहना है कि बहुत ज़्यादा पैसा दे दिया, कुछ का कहना है कि नहीं, लॉन्ग टर्म में फ़ायदा ही इनको मिलने वाला है। दूसरी ओर अगर हम बात करने जाए HDFC की, अगर एक्साइड की मैं बात करने जाऊँ तो जैसे कि मैंने कहा, इनका भैया साउथ इंडिया में स्ट्रॉन्ग प्रेजेंस है और ये हेल्प करेगा HDFC Life को कि भैया डेफिनेटली आने वाले समय में वो और अच्छी तरीके से अपने बिजनेस को निखार पाएंगे। दूसरी चीज़ यहाँ पर यह है कि बहुत बड़ी डील यहाँ पर हुई है और इसके बाद अगर देखी जाए तो एजेंट्स की जो संख्या है, मतलब दोनों की मिलकर जो संख्या है HDFC Life और इसका मिलके, तो 35% तक वो बढ़ जाएगी। तो इनके लिए अच्छी बात है और आने वाले समय में जो इनका नेटवर्क है, डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है, वो काफ़ी हद तक बढ़ने वाला है। अपने बिजनेस एक्सपांशन की तरफ देखें तो फ़ायदा तो डेफिनेटली है यहाँ पर। 1.5 लाख करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है HDFC का और वॉल्यूम ट्रेड 1.5 करोड़ के आसपास के नजर आते हैं। और शेयर होल्डिंग की बात करें तो 49.95% की होल्डिंग प्रमोटर के पास है, 26.06% की होल्डिंग FIs, 3.83% की होल्डिंग म्यूचुअल फंड, 1.15% की होल्डिंग इंश्योरेंस कंपनी के पास देखने को मिल रही है। HDFC limited सबसे बड़े प्रमोटर है यहाँ पर, ठीक है, तो वो भी याद रखिए यहाँ पर मेन कंपनी है। और HDFC limited सब में प्रमोटर है, चाहे HDFC Life हो, चाहे HDFC bank हो, चाहे HDFC AMC हो। 20% का डिविडेंड बहुत कम पे कर रहा है ये, मुश्किल से सिर्फ 2 रुपये का डिविडेंड आपको यहाँ पर मिल रहा है HDFC Life में। लेकिन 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 अगर हम देखें तो 15% लोग according to money control user खरीदने की बात कर रहे हैं, 17% लोग यहाँ पर खरीद, सॉरी 17% लोग खरीदने की बात कर रहे हैं, 15% लोग आपको बेचने की सलाह दे रहे हैं। आनंद आनंद राठी की खरीदारी करने की सलाह है, 790 का टारगेट है। ICICI डायरेक्ट की खरीदारी करने की सलाह है, 800 का टारगेट है। एमकी ग्लोबल की खरीदारी करने की सलाह है, 870 का टारगेट है। तो बड़े बड़े ब्रोकरेज हाउसेस के बड़े टारगेट नजर आते हैं, रेवेन्यू भी लगातार बेहतर होते नजर आए हैं, प्रॉफिट्स भी अगर हम देखें तो वो भी भैया इंक्रीजिंग मोड में है, जो कि बहुत अच्छा है, बहुत अच्छे प्रॉफिट्स है। कोरोना भी भैया इनको हिला नहीं पाया है। एक्साइड की मैं बात करूँ तो डेफिनेटली ये कंपनी मुझे पसंद आती है और इसके भी 7 करोड़ जितने वॉल्यूम ट्रेड नजर आए थे कल के दिन में। देखिए ओवरऑल मैं बात करने जाऊँ दोनों कंपनी की मैं, मैं बात करूँ तो दोनों ही मुझे पसंद आते हैं। एक्साइड अगेन मैं कह रहा हूँ, मैं इसको 190 रुपये 200 रुपये से महंगा नहीं खरीदूंगा। HDFC Life थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है क्योंकि पहले भी हमने इसी तरीके का चार्ट देखा है। देखिए चार्ट को हमेशा पढ़िए, आप चार्ट को समझने की कोशिश कीजिए। कोई भी शेयर अगर आप खरीदते हैं, कोई भी कोई भी अगर आपको रिकमेंड भी करता है कि अच्छा ये फलाना शेयर खरीद लो आप, आप एकदम से जाके खरीदो मत उसको। अगेन मैं कह रहा हूँ उसको चार्ट पे देखो कि वो किस तरीके से ट्रेड कर रहा है, ठीक है। अगर कोई आगे बोल दे कि 335 में खरीद लो HDFC Life, आप चार्ट देखो यहाँ पर हर बड़ी रफ्तार के बाद टूटा है ये, ठीक है, टूटा है ये, तो वापस ऊपर की तरफ जाया है, अब ये गिरावट में आएगा, थोड़ा और टूटेगा ये, ठीक है। तो 700 रुपये के नीचे खरीदने के मौके बनेंगे क्योंकि जब भी टूटा है बाउंस बैक आया है यहाँ पर, इस बात में कोई शक नहीं है।
तो यहाँ से जब भी टूटेगा खरीदने के मौके बनेंगे, लेकिन इस लेवल पे मत खरीद लो आप, जब वो हाइस पे बैठा हो मत खरीदो, ठीक है, क्योंकि वो टूटने की कगार पे होगा वहाँ से। बिल्कुल उसी तरीके से एक्साइड की भी मैं, मैं बात करूँ तो इसका ग्राफ देखो आप, 3 साल का ग्राफ देखो, 10 साल का ग्राफ देखो, एक चीज़ कॉमन है, बड़ी रफ्तार के बाद टूटा है ये शेयर, ठीक है। इस बार बड़ी तेज़ी आई है, ठीक है, हो सकता है कि यहाँ से थोड़ी और 7-8 रुपये और ऊपर उछल जाए, लेकिन वापस टूटेगा ये। थोड़ी डील आई है, बेहतर डील है, बड़ा पैसा आया है, बड़ा पैसा आएगा, लेकिन प्रॉफिट बुकिंग भी तो आनी है यहाँ पर, उस चीज़ को भी समझिए। यहाँ पर दोनों ही कंपनी पसंद है, लेकिन जब भी टूटे खरीदारी करो यहाँ पर और लॉन्ग टर्म का खेलो यहाँ पर, दोनों में ही लॉन्ग टर्म का खेलो। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि बेच के निकल जाओ, जी नहीं, अगर थोड़ी बहुत गिरावट आती भी है थोड़ी और क्वांटिटी ऐड कर लो यहाँ पर, लॉन्ग टर्म के लिए बने रहो। अच्छा पोटेंशियल है दोनों ही कंपनियों में और डेफिनेटली यहाँ पर आपको अच्छा खासा ग्रोथ भी देखने को मिल जाएगा। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा, पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और HDFC Life और Exide Industries ये जो डील हुई है, आप बताइए किसका फ़ायदा है किसका नुकसान है। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा, थैंक यू.